Hello everyone, AMU self finance class 11 का एप्लीकेशन फॉर्म आ चुका है स्टूडेंट्स। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की स्टूडेंट जो डेट है वो 27 अक्टूबर 27 अक्टूबर 2022 लास्ट डेट है। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का जो चार्ज है वो टू फिफ्टी रुपीज़ है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि इंटरनल और एक्सटर्नल स्टूडेंट्स के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, ठीक है, और उनकी क्लासेस की टाइमिंग क्या होती है और ईयरली फीस कितनी है और कट ऑफ कितना जाता है, उसके बारे में बहुत डिटेल में बात करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो जो भी स्टूडेंट अभी तक चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर लें। स्टूडेंट जब आप वेबसाइट पर जाएंगे एएमयू कंट्रोलर की तो आपको यहाँ पे टॉप पे ही दिख जाएगा notification regarding admission to senior secondary school certificate under self finance self financing scheme S F S 2022-23। इसको जब आप ओपन करेंगे स्टूडेंट्स आपको यहाँ पे दो पीडीएफ मिल जाएंगे। स्टूडेंट्स अभी हम ये भी बात करेंगे कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से फिल करना है, ठीक है स्टूडेंट। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इंटरनल स्टूडेंट्स के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो स्टूडेंट्स ये जो सेल्फ फाइनेंस स्कीम लाया गया था, सेल्फ फाइनेंस में एडमिशन लाया गया था क्लास इलेवन में, ये बेसिकली इंटरनल स्टूडेंट्स को रोकने के लिए लाया गया था, क्योंकि बहुत सारे इंटरनल स्टूडेंट्स होते हैं जिनका एडमिशन रेगुलर में नहीं हो पाता है, इसीलिए जो सेल्फ फाइनेंस है उसमें एट्टी परसेंट सीटें रिजर्व है इंटरनल स्टूडेंट्स के लिए। स्टूडेंट्स अभी हम बात करेंगे कि कट ऑफ कितना जाता है इसके बारे में भी एक्सटर्नल स्टूडेंट्स और इंटरनल स्टूडेंट के लिए। इसके पहले हम बात कर लेते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इंटरनल स्टूडेंट के लिए आप कितना भी नंबर लाए हो इससे कोई मतलब नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हैं स्टूडेंट सेल्फ फाइनेंस का फॉर्म। बस एक ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए कि अगर आप साइंस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप साइंस का जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ था एएमयू का, वो अगर आपने दिया था तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स अगर आप कॉमर्स या ह्यूमैनिटीज़ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ था अगर वो आपने अप्लाई किया था, आपने वो एंट्रेंस एग्जाम दिया था तो आप अप्लाई कर सकते हैं। स्टूडेंट्स हॉस्टल एकोमोडेशन की बात करें तो हॉस्टल सेल्फ फाइनेंस में नहीं मिलता है स्टूडेंट्स। फीस जो है स्टूडेंट्स वो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड है, इसके पहले ट्वेंटी फाइव थाउजेंड था, अब इसको ट्वेंटी सेवन थाउजेंड यानी कि सत्ताईस हज़ार रुपये कर दिया गया है। कंडक्ट ऑफ क्लासेस, क्लासेस की टाइमिंग स्टूडेंट्स दोपहर में होती है स्टूडेंट्स, आफ्टरनून में क्लासेज होती हैं। आपको एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से फिल करना है इसके बारे में अभी हम बात करेंगे और एडमिशन लिस्ट भी आपको एएमयू कंट्रोलर की वेबसाइट पे मिल जाएगा, कब तक आएगा इसके बारे में भी बात करेंगे। स्टूडेंट जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का चार्ज, चार्ज है वो टू फिफ्टी रुपीज़ है स्टूडेंट, ठीक है। अब बात कर लेते हैं एक्सटर्नल स्टूडेंट्स के लिए। स्टूडेंट्स एक्सटर्नल स्टूडेंट्स का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो आपने अगर एंट्रेंस एग्जाम साइंस का दिया था या फिर कॉमर्स का, उसमें फिफ्टीन प्लस होना चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हैं स्टूडेंट। अगर आपके फिफ्टीन से कम है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। अब बात कर लेते हैं आपको पता कैसे चलेगा कि आपकी फिफ्टीन से ज़्यादा है या नहीं, तो आपको जब आपने एंट्रेंस एग्जाम दिया था तो आपको एक कार्बन कॉपी मिली होगी, उस कार्बन कॉपी से आप क्या कर सकते हैं, आंसर की से मैच करके आपको पता चल सकता है कि आपके कितने मार्क्स थे, ठीक है स्टूडेंट। लेकिन किसी का 15 प्लस मार्क्स है तो ऐसा नहीं है कि उसका एडमिशन हो जाएगा, वो एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, मिनिमम मार्क्स रिक्वायर्ड जो है एंट्रेंस इलेवन साइंस के लिए वो मिनिमम मार्क्स रिक्वायर्ड है, तभी आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। इंटरनल स्टूडेंट्स के लिए मार्क्स का कोई क्राइटेरिया नहीं है स्टूडेंट, ठीक है। एक जो सबसे बड़ी क्राइटेरिया है, अगर आपको रेगुलर मोड में डिप्लोमा या फिर साइंस में अगर एडमिशन ऑफर हो गया है तो आप सेल्फ फाइनेंस का फॉर्म नहीं फिल कर सकते। आप यहाँ पे देख सकते हैं, if a candidate had been offered admission to triple S C science stream slash diploma in engineering in regular mode then he shall not be considered for admission to triple S C science stream under S F S mode. यानी कि डिप्लोमा में भी अगर आपको एडमिशन मिल गया, ऑफर हो गया है, तो आप सेल्फ फाइनेंस का एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं स्टूडेंट, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर कॉमर्स ह्यूमैनिटीज़ में अगर रेगुलर में जिसका हो जाता है वो तो ले ही लेता है यहाँ पे, ठीक है। इंटरनल स्टूडेंट्स की अगर हम बात करें तो इंटरनल स्टूडेंट्स का देख लेते हैं ये क्राइटेरिया है कि नहीं है। तो इंटरनल स्टूडेंट्स का भी यही criteria, if a candidate had been offered admission to science stream in regular mode, यानी कि जो इनका है इंटरनल स्टूडेंट का है, ठीक है, इंटरनल स्टूडेंट का, इंटरनल स्टूडेंट्स के लिए स्टूडेंट्स ये क्राइटेरिया नहीं है। अगर उनको डिप्लोमा में एडमिशन ऑफर हो गया है इंटरनल स्टूडेंट को तो भी वो अप्लाई कर सकते हैं सेल्फ फाइनेंस के लिए। सिर्फ ये एक्सटर्नल स्टूडेंट के लिए ये क्राइटेरिया है, जो एक्सटर्नल स्टूडेंट के लिए ये क्राइटेरिया है कि if a candidate had been offered admission to triple S C science stream slash diploma in engineering, ठीक है, और यहाँ पे स्लैश डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग नहीं लिखा है, ठीक है। If a candidate had been offered admission to science stream in regular mode, ठीक है, यहाँ पे यानी कि अगर डिप्लोमा में इंटरनल स्टूडेंट्स को अगर एडमिशन मिल रहा है तो भी वो सेल्फ फाइनेंस का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकता है, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है, ठीक है स्टूडेंट। अब बात कर लेते हैं एक्सटर्नल स्टूडेंट्स को, उनको भी हॉस्टल नहीं मिलता है, एडमिशन चार्ज सत्ताईस हज़ार रुपये है, ठीक है, और जो क्लासेज होती हैं वो आफ्टरनून में चलती हैं। स्टूडेंट्स अब बात कर लेते हैं कि आपका जो एडमिशन लिस्ट है वो कब तक आ जाएगा। तो स्टूडेंट एडमिशन लिस्ट आपका अबाउट टू बी पंद्रह दिन के बाद ही आने का चांस है स्टूडेंट, ठीक है। और बात कर लेते हैं कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से फिल करना है, ठीक है स्टूडेंट। अगर आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की बात करें हम तो आपको क्या करना होगा, वेबसाइट पे जाना होगा और वेबसाइट पे जाने के बाद आप इसको ओपन करेंगे स्टूडेंट, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं self financing scheme S F S application form. जब आप इसको ओपन करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं और लॉगिन और रजिस्टर का आ रहा है यहाँ से। अगर किसी स्टूडेंट को AMU self finance का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करवाना है तो वो SCI Aligarh की टीम से अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करवा सकता है, ताकि उससे कोई भी गलती ना हो एप्लीकेशन फॉर्म में, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का जो चार्ज है वो टू फिफ्टी रुपीज़ है। टू फिफ्टी जो एप्लीकेशन फॉर्म का चार्ज है plus two fifty, five hundred rupees आपको देने होंगे, ठीक है। तो ठीक है स्टूडेंट्स, अगर आपको लगता है कि आप खुद से एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं तो आप यहाँ से जाकर के रजिस्टर कर सकते हैं, देन लॉगिन करके आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। स्टूडेंट्स अब बात कर लेते हैं कि एक्सटर्नल स्टूडेंट्स का कट ऑफ कितना जाता है। इंटरनल स्टूडेंट्स का तो आई थिंक एडमिशन हो जाता है सेल्फ फाइनेंस में, ठीक है। और एक्सटर्नल स्टूडेंट्स की बात करें तो लास्ट ईयर जो कट ऑफ गया था वो अराउंड फोर्टी प्लस गया था, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का थर्टी एट, थर्टी नाइन मार्क्स था, उनका एडमिशन नहीं हो पाया था। लेकिन स्टूडेंट्स अगर हम इस साल की बात करें तो उनका इस साल और कम मार्क्स पे होने का चांस रहेगा, यानी कि जिसके भी मार्क्स थर्टी फाइव प्लस है उसके होने का चांस रहेगा AMU Self Finance में, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आप लोग सारे लोग जितने भी ट्वेंटी फाइव मार्क्स हैं, थर्टी मार्क्स हैं, सारे लोग एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके अपना लक ट्राई कर सकते हैं कि उनका एडमिशन हो रहा है कि नहीं। तो ठीक है स्टूडेंट, जो भी स्टूडेंट चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें स्टूडेंट, और इस वीडियो को लाइक कर लें। Okay, thank you.